जय गुरुदेव। सच्चे साधक के लिए एक अंतरंग वार्ता के अगले सत्र में मैं Swami Vaishampayan Art of Living Foundation से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का ज्ञान पत्र पढ़ लेंगे, फिर उस पर चर्चा भी होगी। यह ज्ञान पत्र ट्वेल्थ अक्टूबर 2000 बेंगलोर आश्रम भारत में दिया गया। शीर्षक है, पूर्णता एक ज्ञानी का स्वभाव है। अज्ञान की स्थिति में अपूर्णता स्वाभाविक है और पूर्णता एक प्रयास है। बुद्धिमत्ता और ज्ञान की स्थिति में अपूर्णता एक प्रयास है, परंतु पूर्णता अनिवार्य व अटल है। पूर्णता संपूर्ण जिम्मेदारी लेना है और जिम्मेदारी का अर्थ यह जानना है कि तुम ही इस संपूर्ण संसार में एक ही जिम्मेदार व्यक्ति हो। जब तुम यह सोचते हो कि किसी दूसरे की कोई दूसरे भी जिम्मेदार है, तब तुम्हारी जिम्मेदारी की मात्रा कम हो जाती है। जब तुम्हारे अंदर पूर्ण वैराग्य होता है, तुम तुच्छ और महत्वहीन चीजों को भी देख रेख पूर्णता से कर सकते हो। उदाहरण के तौर पर प्रत्येक सुबह पूजा के समय श्री श्री फूलों के विभिन्न रंगों का संयोजन चुनकर पूजा का थाल इतने ध्यान से यह जानते हुए भी सजाते हैं कि यह दस मिनट भी नहीं रहेगा। पूजा के पश्चात वे स्वयं पूजा के थाल से माला उठाकर उसके फूल लोगों पर बरसाते हैं। वे जब गहन समाधि की अवस्था में होते हैं तब भी हर रोज बिना किसी प्रयास के बड़े ही प्रेम से पूजा का थाल को सजाते हैं। यह स्पष्ट है कि फूलों को कैसे सजाया गया उसका महत्व नहीं है, बल्कि इतनी तुच्छ वस्तु के प्रति भी इतनी सावधानी और सजगता असीम वैराग्य से ही आ सकती है। पूर्णता एक ज्ञानी की प्रकृति है। देखो, जो व्यक्ति ज्ञानी होता है ना, वो कोई भी चीज बहुत ही सुंदरता से करता है। ज्ञानी का लक्षण इसके पहले भी मैंने एक बार बताया था। ज्ञानी का लक्षण क्या है पता है? कोई चीज शुरू ही नहीं करता। हाँ, कुछ भी नया शुरू नहीं करता, लेकिन शुरू करता है ना, दी बेस्ट करता है। क्योंकि ज्ञान में रहने का मतलब ही जिसने पूर्णता को अनुभव कर लिया या आचरण में उतार दिया।
एक सुंदरता, पूर्णता उसमें छलकती है। ज्ञानी देखो, इसलिए कुछ व्यक्ति को आप देखकर ही बड़े प्रभावित हो जाते हो उनसे, क्योंकि वो सेम चीजें करेंगे लेकिन आपको महसूस होगा कि वो चीजें ना आम नहीं है, कुछ विशेष है उसमें। साधारण सी दिखने वाली चीजें भी जब कोई व्यक्ति करते हैं तो ऐसे लगता है अरे ये तो कुछ अलग ही लग रहा है, है ना। तो ये लक्षण है ज्ञानी होने का। जब गुरुजी भी वही एक पूजा के थाली का एग्जाम्पल इसमें दिया है, लेकिन वो पूजा के थाली को भी कैसे सजाना है, जिसका जिसका अस्तित्व कितने समय रहने वाला है, जिसका अस्तित्व 10 मिनट 15 मिनट रहने वाला है, 20 मिनट के बाद तो वो अस्तित्व खत्म है, क्योंकि पूजा सब हो जाने के बाद उसको फिर निकाल भी लेते हैं सब कुछ, तो उसका अस्तित्व ज्यादा नहीं है, या वो फूलों का इस्तेमाल 15-20 मिनट के बाद नहीं होने वाला, तो फिर उसको इतना अच्छे से सजा के रखने की क्या। बहुत सुंदर इस ज्ञान पत्र में गुरुदेव बता रहे हैं। तो मुझे लगता है हम सब ने ये सीखना चाहिए, समझना चाहिए कि ज्ञानी कैसे जीवन जीता है। और ठीक है, दोनों होगा, जब हम बेहतर इस तरीके से जीवन जीने लगेंगे, हो सकता है ज्ञान आ जाए, वाइस वर्षा भी हो जाए, है ना। तो वो नजाकतता, वो पूर्णता के साथ हम कुछ करने लगेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको पता चलेगा कि ज्ञान का भी उदय भीतर हो रहा है। पूर्णता एक ज्ञानी का स्वभाव है। कितना टाइटल ही सुंदर है। अज्ञान की स्थिति में अपूर्णता स्वाभाविक है और पूर्णता एक प्रयास है। अज्ञान की स्थिति में अपूर्णता स्वाभाविक है। जब व्यक्ति अज्ञानी होता है तो उसको इनकम्प्लीट ही लगता है, अपूर्णता का ही अनुभव होता है। लेकिन ज्ञान की और पूर्णता एक प्रयास है, अपूर्णता स्वाभाविक है और पूर्णता के लिए उसको एफर्ट करना पड़ता है, प्रयास करना पड़ता है। इसके विपरीत बुद्धिमत्ता और ज्ञान की स्थिति में अपूर्णता एक प्रयास है, परंतु पूर्णता अनिवार्य व अटल है। लेकिन अगर कोई ज्ञानी होता है तो, तो इसके बिल्कुल विपरीत, वहां पे पूर्णता स्वाभाविक है, अपूर्णता के लिए शायद प्रयास करना पड़े। <laughs> तो हम ना बहुत आसानी से इधर जीवन में, अपने जीवन में टटोल कर देख सकते हैं कि अपूर्णता स्वाभाविक है हमारे जीवन में या पूर्णता स्वाभाविक है। इससे ही पता चल जाएगा कि आप ज्ञान में हो या अज्ञान में हो। अपूर्णता स्वाभाविक लग रही है, ये कमी है, वो कमी है, ऐसे वैसे, ये बहुत ज्यादा लग रहा है, तो तो फिर शायद अज्ञान में है हम, है ना। तो ये पहले दो सेंटेंस में ही गुरुजी ने हमको एक वो फॉर्मूला दे दिया चेक करने का कि हम जीवन में कैसे जीवन जी रहे हैं। पूर्णता संपूर्ण जिम्मेदारी लेना, और जिम्मेदारी का अर्थ यह जानना है कि तुम ही इस संपूर्ण संसार में एक ही जिम्मेदार व्यक्ति हो। अरे वाह, पूर्णता यानी जिम्मेदारी को अपनाना, महसूस करना। और कैसे? इस तरीके से कि जैसे इस सारे संसार की जिम्मेदारी तुम पर है, तुम ही एक जिम्मेदार व्यक्ति हो, कोई और। क्या होता है पता है, जब हम किसी और को जिम्मेदारी देने लगते हैं, ठहराने लगते हैं ना, तो फिर अपना वो जिम्मेदारी लेने का वो कम हो जाता है, मात्रा कम हो जाता है। आगे वही लिखा है गुरुजी ने, जब तुम यह सोचते हो कि दूसरे भी जिम्मेदार है, तब तुम्हारी जिम्मेदारी की मात्रा कम हो जाती है। तो फिर क्या होता है, हम ना चीजें छोड़ने लगते हैं, अरे वो भी तो जिम्मेदार है, तो हम भी नहीं करते, वो भी नहीं करते, अल्टीमेटली कुछ भी रिजल्ट नहीं आता। समझ में आ रही बात? तो दोनों जिम्मेदार नहीं है, मैं ही जिम्मेदार हूं। ये ज्ञानी होने का, पूर्णता होने का लक्षण है। जब तुम्हारे अंदर पूर्ण वैराग्य होता है, तुम तुच्छ और महत्वहीन चीजों को भी देखरेख से पूर्णता से करते हो। उदाहरण के तौर पर प्रत्येक सुबह पूजा के समय श्री श्री फूलों के विभिन्न रंगों का संयोजन चुनकर पूजा का थाल इतना ध्यान से यह जानते हुए भी सजाते हैं कि यह दस मिनट भी नहीं रहेगा। जो मैं कह रहा था, गुरुदेव को जब पूजा होती है सवेरे, वो इतना सुंदर तरीके से अरेंज करके रखते हैं सारे फूलों को, जबकि वो जानते हैं ये ये लाइफ लॉन्ग नहीं है, इसका इसका जीवन इस ये बहुत लंबे समय तक शेष नहीं रहने वाला। वो पूजा पूजा का थाल कितना समय यूज में आएगा, पंद्रह मिनट आगे, बीस मिनट, आधा घंटा तक, उसके बाद तो उसका कोई यूज नहीं है। लेकिन फिर भी उनको पता है, फिर भी वो हर एक चीज बड़ी बखूबी से अरेंज करते हैं। पूजा के पश्चात वे स्वयं पूजा के थाल से माला उठाकर उसके फूल लोगों में लोगों पर बरसाते हैं। पूजा के पश्चात फिर वही माला लेकर, फूल लेकर लोगों पे भी बरसाते हैं। इतना जिन्होंने केयरफुली, इतना सुंदरता से अरेंज करके रखा था, खुद ही फिर उसको उठा के लोगों पे बरसा देते हैं। ये समझ में आ रहा है? कभी-कभी क्या होता है पता है कि मैंने उसको बहुत अच्छी तरीके से किया ना, फिर उसके साथ एक अटैचमेंट आ गया, फिर उसको वो बिखरने का, बिखारने का, उसको किसी के ऊपर बरसाने का मन नहीं करेगा। एग्जाम्पल, अगर हाँ मैंने किया है यार, इस पूजा के थाल को मैंने बहुत सुंदर सजाया, तो फिर अटैच्ड हो गए, उसमें उलझ गए। वो भी नहीं कहते गुरुजी। वे जब गहन समाधि की अवस्था में होते हैं तब रोज बिना किसी प्रयास के बड़े ही प्रेम की पूजा का थाल को सजाते हैं। यह स्पष्ट है कि फूलों को कैसे सजाया गया उसका महत्व नहीं, बल्कि इतनी तुच्छ वस्तु के प्रति भी इतनी सावधानी और सजगता असीम वैराग्य से ही आ सकती है।
जब पूर्णता वैराग्य में डूबे हो, सजगता में हो, तभी ये परफेक्शन आता है, तब ये नजाकत आती है, तब ये सुंदरता आती है, तब ये पूर्णता आती है। यही गुरुदेव उनके कृति से हमें समझा रहे। सिंपल एक पूजा के थाल का एग्जाम्पल है, लेकिन उससे यह समझा रहे पूर्णता एक ज्ञानी की प्रकृति है। तो पूर्णता जो है वो ज्ञानी की प्रकृति है, उसका स्वभाव है। अपूर्णता अज्ञानी के लिए स्वभावत है, है ना। और पूर्णता के लिए अज्ञानी को प्रयास करना पड़ता है, लेकिन ज्ञानी का पूर्णता, परफेक्शन, सुंदरता, वो नजाकतता, ये सब स्वभाववत हो जाता है। बहुत ही बहुत ही सुंदर यह ज्ञान पत्र। इस ज्ञान पत्र से हमें सीखना भी चाहिए। हर चीज हम कैसे करते हैं, एक थोड़ा सा उसके प्रति सजगता हमने भीतर लानी चाहिए। ये जीवन में उतारो। देखो छोटी से छोटी चीजें भी आप जो भी कर रहे हो उसको परफेक्शन के साथ करके देखो, एक पूर्णता के साथ करके देखो, एक डिटैचमेंट के साथ करके देखो, देखो आपके लाइफ की क्वालिटी चेंज हो जाएगी, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं। ठीक है, <clears throat> तो आज हम यहीं पर रुकेंगे। आपके जो भी प्रश्न हैं कृपया कमेंट सेक्शन में आप लिखें, उसके ऊपर हम डेफिनेटली चर्चा करेंगे। आ, जैसे मैंने कहा कि मैं कुछ दिनों के लिए बेंगलोर आश्रम में हूं, तो ये सेशन हम कर रहे हैं, लेकिन प्रश्न उत्तर हम मैं भी रिटर्न में करेंगे। जो भी कमेंट सेक्शन में आप प्रश्न लिखोगे उसके द्वारा हम उसके ऊपर चर्चा जरूर करेंगे। तो आज हम यहीं पर रुकते हैं, कल दोबारा मुलाकात होगी इसी जगह इसी समय किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय गुरुदेव।